कर दोस्तों आज की जो वीडियो है वीडियो का टॉपिक है कैलिब्रेशन कैलिब्रेशन क्या है कैलिब्रेशन क्यों करना जुरूरी है कैलिब्रेशन क्या होता है कैलिब्रेशन रिपोर्ट क्या होती है और कौन कैलिब्रेशन करने के लिए और थाइज है यह सारी चीजे हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं तो ज्यादा वक्त नगवाते हुए शु के उपर इस तरीकी के स्टीकर देखे होग mesa लोग नए आते हैं अंजिस्टी के अंदर उपड़ इस त्राइबकी होते हैं उनके लिए 웃ी रहोते हैं उंके लिए इस चीज़ का स्टीकर लगा हूए माइक्रोमीटर की वपर या वर्नियर के उपर या डायल गेज के उपर और cyber के ऊपर लिखा होता है यह होता है यह होता है Colorado को इसको अब होता है हमारा calibration sticker जो हम已經 सूचना देता है कि हमारा instrument कब कालीबरेट हुआ था तब तक ये हम इस्टर्मेंट की लिए इस्तेमाल किया जाता है । जो हमारा मेजरिंग इस्टर्मेंट है। उसको एक हम स्टैंडर्ट इस्टर्मेंट के गया पकाबले और पमास के मीजररि मेंट कर तो कि हमस्ट कर लेक्ट है करें ने रहे हुँआ हैं जो ढूंडर्अ मैं बात करूँ क्या ये कैलिबरेशन एक परिकरिया है, इसके अधर नहीं ही रिजरिंग हो गया आउसे है, जो इसको एक स्टेंडर्ड मेजर्मेंट के साथ सही रिकरिया जाता है, नहीं हैंगी, तो यही सारी चीज़ें कैलिबरेशन में दे रहा है, जैसे इन शॉट बात करूं, दो ग्लास के अधर्मी था जाता है, वहां नहीं है, उग खाक है का फिलीग 10-2mm के नहीं है, तो के सही जो हम्या लिया 200mm के था जो ह आपने लिए 200 ml का एक फ्लास्क ले लिए या हमारा जो इस टैंडर्ड आइटम है या जो हमारा स्टैंडर्ड मेजरिंग ग्लास है वो हमने लेप से लिए 200 ml अब पहले एक्स वाला चेक किया और वाई वाला चेक किया एक्स वाले में आ रहा था 180 ml और वाई वारे में आ रहा था 205 म ल तो हमने करें चिया उसको कंडिरेंट सरके देखा कि क्या वह है 200 ml ही दिखा रहा है यह X और Y glass या कम जादा तो नहीं है तो दोनों ही glass क्या होगे दोनों ही glass calibration में reject हो गए अब उन glasses से हम 200 ml नहीं नाप सकते तो यही सारी चीज़े हमें calibration से पता चलती है अब दोस्तो calibration क्यों जरूरी है या क्यों करना चाहिए calibration और कब-कब करना चाहिए जब भी हमको इस्टुमेंट यूज करते हैं चाहिए माइक्रोमेटर हो, वर्मियर हो, डाइल गेज हो, हाइड गेज हो, सर्फेस प्लेट हो तो क्या होता है समय के सास्ता और यूज के सास्ता उसमें वियर टियर आ जाता है कि वह चीजें उसकी पार्ट जो है किसने लगते हैं कुछ तूट फूट जाते हैं जैसे आपको यह स्क्रीन के ओपर भी दिखाई दे रहा है यह हमारा इंडिकेटर है इसका साइड से सीशा तूट गया अभी इस साइड से सीटा तूट गया तो इसके अंदर क्या भी डूलमिट्टी इस पर लगी हुई है तो क्या यह सही reading दिखा रहा है ऐसा तो नहीं है डूल मिट्टी के कारण क्या है जादा असके अंदर वियर टीर तो नहीं हो गया तो यही सारी चीजे हमें किस से बदा जलती है कैलिबरेशन से कि जो हमारा instrument है वियर टीर की विए से खराब तो नहीं हो गया रीडिंग तो गलत नहीं पिताने लग गया यह हमें कैलिबरेशन से पता जलता है अब कैलिबरेशन हमें करना कब-कब चाहिए किसी भी instrument का या कब-कब कराना चाहिए दोस्तों कैलिबरेशन जो है वो डिपैंट करता है उसके यूज़ पे, instrument के कोई मेरा instrument है जो हर 10 निट में एक बार यूज़ हो रहा है या दिन में 10 से 12 बार यूज़ हो रहा है या हमने production line पर दिया हुआ है कोई micrometer या vernier जो हमारा quality inspector है बार-बार जाता है उससे reading लेता है और एक हमने plug gauge दिया हुआ है या thread plug gauge दिया हुआ है operator को वो 100% उससे inspection कर रहा है सारे parts ठीक है और एक हमारे पास है profile projector हमारे पास इतने critical parts नहीं है लेकिन हमारे पास profile projector है जो कि हम हफते में एक बार use कर लेते हैं जब कोई नहीं setting shooting लगती है तो हमने हफते में एक बार check कर लिया उस पर तो यह तीन example होगे एक तो मेरा gauge है जो मैं जिससे हर पार्ट शेक कर रहा हूँ एक मेरा micrometer है या vernier है जिसको मैं दिन में कम से कम 10 से 15 बार रहा हूँ और एक profile projector है जो कि मैं हफते में या 10 दिन में एक बार रहा हूँ तो तीनों की जो calibration frequency है वो same नहीं हो सकती अगर हम तीनों की calibration frequency से इन कर दे कि तीन महीं में सब को calibrate कराना है उससे क्या होगा कि company के ओपर बहुत ज़्यादा बहुत आती है प्लस क्या है कि जब जो instrument यूज ही नहीं हो रहा वो घिजेगा क्या उसमें वीर टियर क्या होगा environment के कुछ चीजे हो सकती है कि environment का थोड़ा बहुत impact आ सकता है लेकिन वीर टियर वेसे उसमें कोई दुफसान नहीं हो रहा है तो उसका जब जब जस्ती क्यों calibration कराना है तो हमने calibration जो कराना है वो जो उसका frequency है यूज का उसके हिसाब से उसकी frequency define करनी है वो दीन महीने भी हो सकती है छह महीने भी हो सकती है एक साल भी हो सकती है दो साल भी हो सकती है प्लस में जो manufacturer ने suggest किया है कि आपको एक साल में एक बार कराना है या तीन साल में एक बार कराना है उसको भी हमने consider करना है तो दो method है calibration frequency define करने के एक तो frequency of use, इतनी ज़ली हमारा instrument यूज होता है, दूसरा है जो manufacturer ने हमें suggest किया है, अब ये calibration करेगा तो ऐसा तो नहीं है, कोई भी लुपन्जू, किसी नुकड़ की दुगान पे, नुकड़ की lab पे हम calibration करा लेंगे, तो इसके लिए क्या किया है, government of India ने एक authority बनाए हुई है NABL, National Accredation Board for Testing and Laboratories, NABL के नाम से एक संस्ता बनाए हुई है, जो कोई नई lab खुलती है, उसको इसके साफ से चेक करती है, IEC 17025, 2017 standard के हिसाफ से उनको चेक किया जाता है, कि ये competent है, योग्य है या नहीं, calibration करने के लिए, साथी उनको इस तरीके का एक certificate release किया जाता है उस lab को, जिसके अंदर उसका नाम लिखा होगा, lab का, यहां लिखा होगा, ISO IEC 17025, 2017, साथी उसका scope लिखा होगा, journal requirement for the competence of testing and calibration level 3, साथी उसका address, क्योंकि हो सकता है, एक lab की चार ब्रांच चीज़ों, तो हर ब्रांच का अलग-अलग certificate release होगा, in the field of calibration, साथी यहां पे लिखा होगा, कब यह issue हुआ, कब तक valid है, प्लस में certificate number, तो इस तरीके का certificate, government की authority, NAPL, release करती है, उसके बाद ही वो लोग authorized होते हैं, calibration करने के लिए, ऐसा नहीं है, कोई भी उठेगा, और calibration करना शुरू कर देगा, अब जब भी आप calibration कराते हैं, किसी भी लैब के थुरू, तो उनसे बोलिए कि भाई, अपना calibration graph scope या certificate बेज़ दो, उसके पहले आप उसको order मन दो, आज कल हो क्या रहा है, कि लैब बहुत सारे कुल गए, वो क्या करते हैं, वो तो खुद को क्या कहते हैं, अथराइज नहीं होते, लेकिन क्या करेंगे, बिचॉलिया क्राम कर रहे हैं, आप से instrument लेके जाएंगे, दूसरी लैब पे जाएंग तो इसलिए आप जब भी कोई नहीं agency चुने, या आपकी existing agency भी है, तो आप उससे scope मांगे कि आपकी जो है lab NABL authorized है या नहीं, audit में भी एपुछा जाता है, audit में भी ए certificate मांगा जाता है, जब quality audit होता है, कि ठीक, आप दिखाईए किससे calibration कराते हैं, या ये instrument आपने किससे calibrate क इसका scope दिखा दीजिए, NABL का, वो authorized है, क्या नहीं, दोस्तों आगे बढ़ने से पहले, मैं आपको information ये देना चाहता हूँ, कि हमारा जो एप है, AYT India Academy का, वो Android पर available है, जिसका link मैंने नीचे डाला हुआ है, अगर वो आप डाउनलूड करते हो, तो उसमें आपको क्या हो आप तीन कोर्स दिखाए देंगे, पहला जो कोर्स है, हमारा हुआ है, इंटर्व्यू और रिजूमें से रिलेटेटिट इसके अंदर हम आपको बताएंगे, की रिजूमें कैसे बताएंगे, एक अच्छा रिजूमें कैसा होना चाहिए, उसका साथी पॉर्मेट देंगे साथी जो लोग स्टोर डिपार्टमेंट के अंदर काम कर रहे हैं, तो वो भी इसको परचेस कर सकते हैं, इसके अंदर सारे स्टोर डिपार्टमेंट के डिटेल्स सही तरिके से बताएंगे हैं, साथी इसमें आपको नोट्स मिलेंगे, हिंदी इंग्लिस डोनों में वीडि आए गए गए ने